हेलो विद्यार्थियों, Suhana Free classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। गुड मॉर्निंग सभी को। तो आज राजस्थान के कलाकार को फिर पढ़ाएंगे। कल आप लोगों ने काफ़ी इंजॉय किया दशहरा में, तो हमने भी काफ़ी इंजॉय किया है। <laughs> तो यहाँ पे आज आते हैं अपने टॉपिक पे, राम जायसवाल पे। तो आपके हो जाते हैं, यहाँ पे आते हैं राम जायसवाल। आप सभी का टॉपिक होता है राम जायसवाल। अब राजस्थान के सभी कलाकार को हम पढ़ा रहे हैं। इनका जन्म उन्नीस सौ सैंतीस जैसा सा और सैंतीस, जैसे अर्पिता सिंह, इनका भी जन्म गणेश पर सैंतीस में होता है। तो जन्म, धार्मिक परिवेश एवं अभिरुचियाँ। राम जायसवाल का जन्म पाँच सितंबर कब उन्नीस सौ सैंतीस में उत्तर प्रदेश के मथुरा जनपद के मथुरा में, ठीक है, मथुरा जनपद के छोटे से कस्बे जो सादाबाद, सादाबाद के मध्यवर्गीय परिवार में उनका परिवार धार्मिक सनातनी, जैसे आपके क्षितिनाथ मजूमदार के क्या थे, सनातनी और वैष्णवी थे। अतः घर के वातावरण में क्या किए थे, धार्मिक संस्कारों से सेम उसी उन्हीं के तरह। जैसे अगर घर में कोई आपके किसी चीज़ का लिए रहता है तो <laughs> सनातनी जो है रहे हैं, छूते न रहे हैं। यूँ तो प्रारंभ में जायसवाल को चित्रकला में रुचि थी। वे स्कूल में ब्लैक बोर्ड पर क्या करते थे, जब राम जायसवाल थे तो क्या करते थे, स्कूल में बोर्ड पर जैसे आपके राम गोपाल भी जो है उनके पिताश्री ने उनको जो है वहाँ पे कस्टम विभाग में अध्यापन करने के लिए भेजा, तो उन्होंने वहाँ पे ऐसे ही क्या करते थे, खड़िया से चाक से स्याही से एक कापियों पर राधा कृष्णन, हनुमान, राम, शिव, महात्मा गांधी इत्यादि के रेखा चित्र बनाते रहते थे। तो यहाँ पे आते हैं उन्नीस सौ तिरानवे तिरपन में हाई स्कूल की परीक्षा पास किया इन्होंने। सैंतीस में जब इनका जन्म होता है तो तिरपन में क्या करेंगे, हाई स्कूल की परीक्षा पास कर उन्होंने government college of art Lucknow, ठीक है, जिसकी स्थापना गवर्नमेंट की आपकी कब होती है, तो वहाँ पे लखनऊ के जो राज्य के अंतर्गत आता, अध्ययन के दौरान उन्होंने बंगाल, बंगाल के अग्रणी कलाकारों का सानिध्य मिला। जो बंगाली, बंगाल के अग्रणी कलाकार होते, जैसे आपके कौन, नंदलाल बोस हो गए, विनोद बिहारी मुखर्जी हो गए, राम किंकर बैज हो गए, ये सब आपके यहाँ के, क्षितिनाथ मजूमदार, ये सब आपके यहाँ के अग्रणी काशित कुमार हलदर और वैष्णव जैसे जिनके प्रमुख रूप से कौन कौन से हैं, असित कुमार हलदर, श्री राम वैश्य, श्रीधर महापात्रा, पद्म श्री सुधीर रंजन खासगीर, मूर्तिका सी एच कौन है, सी एच राय प्रमुख थे। लखनऊ में इधर नंदलाल बोस का नहीं दिया, यही असित कुमार हलदर इनका जानते हैं आप लोग। श्री राम वैश्य हैं, श्रीधर महापात्रा हैं और पद्म श्री जिनकी पुरी में हो, जिनके नायिका प्रधान रहते हैं विषय बारह में इनका जन्म होता है पुरी उड़ीसा में। तो पद्म श्री हो खास गिर का आप लोग जानते हैं, सात में हुआ है चिटगांव में। तो मूर्तिकार सी एच राय हो गए, चौधरी हो गए। तो यहाँ पे लखनऊ काल ऑफ लखनऊ आर्ट कॉलेज के प्रवास के दौरान, जब वहाँ पे दौरान उन्हें पाँच वर्ष तक बेस्ट बेस्ट स्टूडेंट स्कॉलरशिप मिली थी इनको। वहाँ से जब निकले थे जैसे प्रवास के दौरान, तो उन्हें क्या बेस्ट स्कॉलरशिप मिली। कॉलेज पत्रिका के संपादन करते रहे, कॉलेज के प्रति पत्रिकाओं का संपादन करते रहे और कॉलेज उत्सव पर जो है नाटकों का मंचन किया इन्होंने। इसके पश्चात चित्रकला में एम ए एम ए कर लिया। पढ़ाई पूर्ण होने पर उन्होंने न क्या किया था, पढ़ाई पूर्ण होने पर उन्होंने आपने तीन वर्ष तक लखनऊ मेडिकल कॉलेज में क्या किया था, आर्टिस्ट पद पर भी कार्य किया था। कहाँ पे? लखनऊ मेडिकल कॉलेज में। चित्र शैली है जायसवाल के सृजन का पहला दौर सन उन्नीस सौ कब चला था? इनकी जो है तिरपन से लेकर तिरसठ तक चला। जब वे लखनऊ में रहे, कब से चला? तिरपन, यही आप लोगों ने आगे देखा है, इसी समय से तो हाई स्कूल में गए थे, तो तिरसठ तक दस साल तक चला ना। तो इसके दौरान उन्होंने बंगाल शैली वास पद्धति में है, जिसके प्रमुख रूप से क्या है, व्यक्ति चित्र, दृश्य चित्र, कस्बे में सुबह, आपके ये सब दृश्य के अंतर्गत आएगा कि नहीं? दृश्य चित्रण के अंतर्गत व्यक्ति चित्रों में जयशंकर प्रसाद हो गए, जिनकी आंसू पर आधारित थे, आंसू रचना है जो उनकी आंसू पर आधारित थे। लखनऊ विश्वविद्यालय में तत्कालीन उत्पत्ति उप कुलपति पद्मश्री राधा मुखर्जी, राधा कमल मुखर्जी जो हैं, राज राज जो यहाँ के कुलपति थे लखनऊ विश्वविद्यालय के, आता है प्रश्न, उनके चित्रों के विषय में लिखा है। तो इनके चित्रों के विषय में चीज़ें लिखी हैं जो आप लोगों को दिख रही हैं। हैज़ वर्क कुछ विथ इंडियन, और यहाँ पे कुछ लिखा है और आगे आप लोग इसको पढ़ लीजिएंगे प्लीज़, और जिसके लिए सॉरी कि यहाँ पे हम वहाँ पे आपको पूरा डिटेल नहीं बता सकते हैं। जितने भी स्टूडेंट देखेंगे इंग्लिश तो आप लोग जानते होंगे, तो उसको अपने भाषा में उसका ट्रांसलेट कर लेंगे। सन उन्नीस सौ तिरपन में आज तक जायसवाल ने अपने से बड़े मित्रों जैसे सहकर्मियों व आकर्षित करने वाले चेहरों के सैकड़ों व्यक्ति जैसे पोर्ट्रेट चित्रित किए, जो टेम्परा, पेंसिल, जल रंग एवं तैल रंगों में निर्मित हैं। ठीक है, जल रंगों में चित्रित न्यूनतम क्या किया है? चित्रित न्यूनतम स्पर्शों से सर्जित इस इन व्यक्तियों के चित्रों में कोमलता क्या क्या किए थे? जल रंगों और तरल रंगों के माध्यम से, जैसे भूरी सिंह शेखावत को हमने पढ़ाया ना, तो उन्होंने क्या किया था? जल रंग में तैल रंगों का प्रयोग किया था, तैल रंगों में सॉरी जल रंगों का ऐसे प्रयोग किया था। तो यहाँ तैल रंग में उनके थे, उसमें जल रंगों, तो उन्होंने क्या किया था? इन्होंने जल रंग में चित्रित न्यूनतम स्पर्शों से सृजित व्यक्ति चित्रों में कोमलता व पारदर्शिता है। जो तैल रंग में व्यक्ति चित्र चित्रों में उतनी ही ताजगी है। जैसे प्रमुख रूप से पद्मश्री सुधीर रंजन खास्तगीर, श्री मदन लाल नागर और क्या है डॉक्टर बी के मित्तल, पुरुषोत्तम चतुर्वेदी, पद्मश्री राधा कमल मुखर्जी, श्रीमती कमला बिष्ट, मूर्तिकार ये राय, मूर्तिकार एच आर राय। तो यहाँ पे सुधीर रंजन खास्तगीर उनके व्यक्तियों के विषय में लिखे हैं कि यहाँ पे लिखे हैं, और यहाँ पे सुधीर रंजन खास्तगीर उनके बारे में जो लिखा है यहाँ पे है। तो सन उन्नीस सौ इकसठ में आपकी नियुक्ति कहाँ हुई थी? इकसठ में। इकसठ में चीज़ें आप लोगों को बताई हैं। इकसठ में कालीबंगा की खोज पहले आप लोग लिखेंगे, कैटेगरी के के हेब्बर को पद्मश्री सम्मान, कालीबंगा कैटेगरी, कालीबंगा इकसठ में ही कैटेगरी हो गया, अनोल ग्रुप की स्थापना हो गई और आपके इनको पद्मश्री के के हेब्बर को हो गया। ऐसे ऐसे बहुत चीज़ें आप लोगों को इकसठ से बता चुकी है अगले क्लास में। आपकी नियुक्ति मेरठ कॉलेज में श्वेत रोड़ी को पद्म भूषण सम्मान मिला, ये सब चीज़ें बता चुके हैं। कितना श्वेत रोड़ी को पद्म भूषण इकसठ में, कालीबंगा की खोज के के हैबर को जो है पद्मश्री सम्मान, आप लोग सुन रहे होंगे। तो यहाँ पे सभी चीज़ें एक साथ आप लोगों को याद कर लेना। इसके दौरान कृतियों में दूसरी ईद जो इन्होंने इकसठ में नियुक्त मेरठ कॉलेज के प्रधानाध्यापक के रूप में हुई थी, कहाँ पे? मेरठ वाले में। मथुरा में इनका जन्म होता है तो कहाँ? मेरठ में, मन से ये भी है ना, तो यहाँ पे नियुक्त हुए थे। उन दूसरी बनाई इन्होंने प्रधानाध्यापक के रूप में जब दूसरी ईद राधा कृष्ण प्रणय आदि प्रमुख रहे। मथुरा है तो आपका इनका राधा कृष्ण बनाना अच्छा ही रहेगा, क्योंकि मथुरा तो राधा कृष्ण की नगरी है। अजमेर दयानंद कॉलेज के स्नातकोत्तर चित्रकला विभाग के अध्यक्ष पद रहते हुए आपने कुछ आधुनिक चित्र चित्रित किए और जो टेम्परा व आयल में थे। किसमें? टेम्परा और आयल में थे। और इन्होंने क्या किया था, इसमें, इसमें माध्यम माध्यम में विविध प्रयोग किए और विविध विषय भी दैनिक जीवन से संबंधित थे। आँगन में दोपहरी, पूजा का दिन, ये जो इन्होंने आपने आधुनिक टेम्परा में आयल में किया था, इसके माध्यम विविध रूप में जो विषय दैनिक जीवन से संबंधित थे, जो टेम्परा और आयल में था। आँगन में आयल है ना, आयल और यहाँ पे आँगन में दोपहरी, पूजा का दिन, अपनी अपनी स्टीम सिंगर्स प्रणय, इनमें जिनमें टेक्सचर की प्रमुखता थी। किसकी थी? टेक्सचर की। इसी विभाग के विभागाध्यक्ष प्रसिद्ध कला समीक्षक प्रोफेसर सावलकर ने इनकी आधुनिक सृजन पर टिप्पणी किया। आज आप, आप, आप कभी आधुनिक सृजन नहीं कर सके। बंगाल स्कूल की सदैव बाधक रहेगी, जो बंगाल स्कूल की सदैव बाधक रहेंगे। और यहाँ ये ये देखिए यह बात उपरोक्त विषय में चित्रित चित्रों में देखने से स्पष्ट होती है। प्रदर्शनियाँ और शिविर कहाँ का जायसवाल ने अपने चित्रों की एकल प्रदर्शनियाँ, सामूहिक प्रदर्शन का समय समय पर कला जगत में अपनी सक्रिय उपस्थिति दर्ज कराई। देश विदेश में अनेक प्रदर्शनियाँ उनके चित्र चयनित हुए हैं, जिसमें प्रमुख रूप से राज ललित कला अकादमी में उन्नीस सौ पैंसठ में वर्तमान तक है। और तुलिका कलाकार परिषद उदयपुर कैनवास आर्टिस्ट की ग्रुप की वार्षिक प्रदर्शनियाँ और सन उन्नीस सौ बयासी में All India Fine Arts and Craft Society के प्रमुख प्रदर्शनियाँ हैं। आप राज ललित कला अकादमी के क्या थे? प्रमुख संस्थाओं और आयोजित अखिल भारतीय शिविर के परिसंवाद के समय पर महती भूमिका निभाते आए हैं। कृतित्व प्रकाशन, जो कृतित्व थी उनकी कृतियाँ, उसका प्रकाशन बताना। कृतित्व पर आपके कृत्य, आपके चित्र कृतित्व, समीक्षा, कला चर्चा, लेख देश की प्रमुख पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित हुई है। विशेष रूप से राज ललित कला अकादमी जो प्रतिनिधि चित्र पर कृतित्व मूल्यांकन पर प्रकाशित है। पुरस्कार कौन कौन से मिले इनको? पुरस्कार में इनको आते हैं राम जायसवाल को जो अड़सठ त्रिनाले वाले के साथ इनका सत्तर, इकहत्तर और आपके फिर अट्ठासी में राज ललित कला का सभी कितने अठहत्तर, सत्तर, इकहत्तर, अट्ठासी में पुरस्कार मिला। साथ ही उन्नीस सौ सत्तावन में राज ललित कला का कलाविद सम्मान।
सत्तानवे में कौन सा? दो साल बाद उनको विभूषण मिल जाता है, उसी के दो साल पहले इनको कलाविद मिलता है। सतीश गुजराल को दो साल बाद विभूषण मिलता है ना, उन्नीस सौ निन्यानवे। और यहाँ पे ललित कला अकादमी परिषद की वार्षिक चित्र प्रदर्शनियों में जैसे सत्तावन, छप्पन और अट्ठावन में पुरस्कृत किए गए। कहाँ से? लखनऊ की जो वार्षिक चित्र प्रदर्शनियाँ थी उसी में जो है इन्होंने को पुरस्कृत किया गया। संग्रह है राम जायसवाल के चित्र लखनऊ, मेरठ, जहाँ पे प्रधानाध्यापक थे, और नई दिल्ली, जयपुर, अलीगढ़, विदेश में जो कौन कौन से, ये तो अपने देश का है, कौन कौन से देश में है? मेरठ, लखनऊ, नई दिल्ली, जयपुर, अलीगढ़ और विदेश में जापान, अमेरिका, सिंगापुर, न्यूजीलैंड के विभिन्न संग्रहों में संग्रहित हैं। कला कहानी संग्रह उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर तक राम जायसवाल के लेखन की यात्रा निरंतर चलती रही। और क्या किए थे? चार प्रकाशित कहानी संग्रहों जैसे असुरक्षित, उग्रह, समयदंश, विषय जल प्रमुख रहे। इसके अलावा अन्य कहानियाँ देश की सभी प्रतिष्ठित पत्रिकाओं जैसे सारिका, नया प्रतीक, संबोधन, धर्मयुग, साप्ताहिक हिंदुस्तान, मधुमती आजकल में प्रकाशित हो चुकी है। सन उन्नीस सौ बहत्तर में कविताओं के संग्रह में बिंब प्रतिबिंब को प्रकाशित है। और यहाँ पे आते हैं, फिर वर्तमान में क्या कर रहे हैं राम जायसवाल अपनी चिर परिचित विधा दृश्य चित्रण। क्या है दृश्य चित्रण? मेन पॉइंट इनको जो विद्या है वो किसमें, राम जायसवाल को आप लोग याद रखेंगे कैसे हैं, दृश्य चित्रकारी में बांट रहे हैं, का ज्ञान बांट रहे हैं, ये आपका मेन होता है, क्योंकि यहाँ पे ऐसे चित्र बनाए हैं। आगे आप लोगों ने देखा है दृश्य क्या है, दृश्य चित्र कस्बे में सुबह, और दृश्य चित्र और व्यक्ति चित्र दो ही इनके मेन होते हैं जो आपके सभी महात्माओं के बनाए हैं। तो राम जायसवाल का जन्म आप लोग याद रखेंगे किसके साथ, अर्पिता सिंह, गणेश पाइन। तो यही वीडियो आप लोग देख रहे होंगे कि काफ़ी मज़े हुए कलाकार लग रहे हैं। जैसे आगे आप लोग को कृपाल सिंह शेखावत को पिक्चर के द्वारा पढ़ाए हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है कि एक कलाकार को जब उनके फ़ोटो के साथ पढ़ते हैं, साथ में उनकी रचनाएं पढ़ते हैं, तो उस फ़ोटो के साथ उनको जोड़कर बहुत चीज़ें अच्छे से याद होती हैं। चलिए thank you. और साढ़े दस बजे की क्लास आज होगी और वो सारा टॉपिक कृतियाँ वाला समाप्त करके फिर आगे वेस्टर्न हो गया, उसमें से यूथ पॉइंटर से या फिर अभी कुछ और चीज़ें बची होंगी देखेंगे पीडीएफ में, तो ऐसे आप लोगों को पढ़ाते रहेंगे। धन्यवाद, आप लोगों का सहयोग ही हमारी शक्ति है, क्योंकि आप लोग देखते हैं काफ़ी अच्छा अच्छा मैसेज करते हैं हमारे स्टूडेंट। हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को।